Good morning my dear friends, welcome back to my channel. Friends, आज कृष्ण जन्माष्टमी है और कृष्ण जन्माष्टमी की आप सभी को हार्दिक दिल से शुभकामनाएँ। और इस अवसर पर मैं आज लगाने वाली हूँ बहुत सारी प्लांट की कटिंग। और सितंबर जाने से पहले फ्रेंड्स ये सारे प्लांट की कटिंग आप लगा लीजिए और आप बहुत सारे प्लांट जो है फ्री में घर पर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए मैं बताती हूँ कि कौन-कौन से प्लांट की कटिंग हमें लेनी है। तो देखिए मैं वाइट कलर के पेंटास की कटिंग ले रही हूँ। कटिंग आपको ऐसी लेनी है जिसमें फ्लावरिंग ना हो, और यदि ऐसा कोई ब्रांच है जिसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है तो उसकी कलियों को आपको हटाना पड़ेगा। मैं जिसमें कलियां नहीं हैं वो ऐसी ही ब्रांच ले रही हूँ। तो मैंने तीन ब्रांच लिए हैं वाइट पेंटास के, और ये हाइब्रिड वाले पेंटास हैं। ये जो बगल में है ये देसी वाले हैं, और देसी वाले में सब में कलियां हैं इसलिए मैं इसको नहीं ले रही हूँ। इस ऑलरेडी इसकी कटिंग मैंने लगा रखी है। तो पेंटास की कटिंग इस समय आप बहुत ही इजीली ग्रो कर सकते हैं और एक प्लांट से ढेरों प्लांट आप तैयार कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा खूबसूरत बंचेज में फ्लावर्स आते हैं इसके। चलिए अब कुछ और भी प्लांट ले लेते हैं अपने गार्डन से। तो अरेलिया का प्लांट मेरा दो है जो बिल्कुल सिंगल सिंगल ब्रांच जा रहा है, तो इसे मुझे बूसी भी बनाना है। और इस समय रेनी सीजन है जिस समय बहुत ही आसानी से जो है कटिंग ग्रो हो जाती है। तो अरेलिया की मैंने कटिंग ली है, देखिए बहुत ही प्यारा खूबसूरत है इसकी पत्तियां। और एक और है तो क्रोटोन की भी ले लेती हूँ फ्रेंड्स। क्रोटोन भी बहुत ही आसानी से रेनी सीजन में आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। मैंने वीडियो डाला था, आप लोग से शेयर भी किया था रिपोर्टिंग का वीडियो। मैंने इस साल लगभग छः या सात प्लांट जो है क्रोटोन के तैयार कर लिए हैं। तो मैं एक ही कटिंग ले रही हूँ, ज़्यादा नहीं लगाऊंगी, बहुत सारे प्लांट हो गए हैं मेरे पास। और अरेलिया की दूसरी वैरायटी है, ये भी बिल्कुल सिंगल ब्रांच बहुत लंबा हो गया है, जो देखने में काफ़ी ख़राब सा लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है। तो मैं सोच रही हूँ इसकी भी प्रूनिंग कर देती हूँ और इसकी कटिंग लगा लेती हूँ। बड़े-बड़े पत्तों वाली है। और एक जिसकी मैंने कटिंग लगाई थी नर्सरी से लाकर, जो है अजवाइन का प्लांट है, ये अजवाइन की तरह स्मेल आती है इसके पत्तियों में। ये भी काफ़ी सिंगल सिंगल ब्रांच आपको दिख रहे होंगे, तो इसकी भी कटिंग मैं लगा लूँगी। इसकी पत्तियाँ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही खूबसूरत और इतनी ज़्यादा सेंटेड आती है इसकी पत्तियों से। और एक और प्लांट है यूफोरबिया मिली, जो देखिए इस तरह से, इसकी भी एक कटिंग मैं ले रही हूँ। ऑलरेडी मैंने इसकी कटिंग लगा रखी है, आप लोग से शेयर भी किया है। तो यूफोरबिया मिली की भी कटिंग इस समय आप लगा सकते हैं। बोगनविलिया है, हिबिस्कस है, ये सारे प्लांट की कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। और इसकी कटिंग मैं ले रही हूँ। तो जो भी प्लांट की कटिंग आप लेंगे ना फ्रेंड्स, तो हमेशा ऊपर वाली टिप की ही कटिंग लीजिए, क्योंकि बहुत आसानी से वो ग्रो हो जाती है। एक्जोरा है, डॉर्फ वैरायटी वाले एक्जोरा है, हाइब्रिड हिबिस्कस है, देसी हिबिस्कस है। तो इस समय मैं हिबिस्कस की ज़्यादा कटिंग नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि मैंने बहुत सारी कटिंग लगाई है और सारी की सारी ग्रो हो गई है। लेल्टाना की कटिंग लगा सकते हैं। ये वाले एक्जोरा देखिए डॉर्फ वैरायटी वाले हैं, मेरे पास आप लोगों ने देखा है लगभग चार पाँच प्लांट है और बहुत अच्छे से चल भी रहा है। तो इसकी भी कटिंग आप लगा सकते हैं। हिबिस्कस की भी कटिंग, जो हाइब्रिड हिबिस्कस है, इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं।
ये वाले मैं सोच रही हूँ इस ब्रांच को मैं ले लेती हूँ और इसकी कटिंग लगा देती हूँ, क्योंकि ये वाला कलर मेरे गार्डन में सिर्फ एक ही है। बाकी येलो वाला जो हिबिस्कस है उसकी तो मैंने लगभग आठ दस प्लांट तैयार कर लिए हैं और देखिए इसका पता नहीं चल पाया मुझे इसमें कितने सारे मिली बग्स लग गए हैं। तो बारिश के सीज़न में ये ऐसा ही होता है फ्रेंड्स, जब पास पास प्लांट रखे होते हैं तो ऐसी दिक्कत होती है। और मधुमालती का प्लांट की भी कटिंग आप ले सकते हैं, double petal, single petal, dwarf variety वाले चांदनी के प्लांट की भी कटिंग आप बहुत ही ईजिली ग्रो कर सकते हैं। ये सारे प्लांट जो सामने में आपको दिख रहे हैं, इस ये सारे प्लांट मैंने अपने घर पर ही कटिंग से तैयार किया है। तो देखिए ऊपर वाली जो टिप वाली कटिंग है उसे आप ले लीजिए इस तरह से, लगभग तीन से चार इंच की कटिंग लीजिएगा, ज़्यादा लंबी कटिंग मत लीजिएगा, दिक्कत होती है। ये पिंक वाली जो देसी वाली हिबिस्कस होती है ना, पिंक और वाइट वाली, इसकी भी कटिंग आप ले सकते हैं, लेकिन मेरा जो प्लांट है वो उसमें ब्रांच नहीं है, नहीं तो मैं सोच रही थी कि इसकी भी कटिंग लगा देती। तो चलिए और देखते हैं गार्डन में और कौन से ऐसे प्लांट है जिसकी कटिंग हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर से मैं ले लूँगी फ्रेंड्स, देखिए कटिंग, और इसकी भी कटिंग से ये प्लांट मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। बहुत प्यारे प्यारे फ्लावर्स आते हैं। ये लेल्टन हिबिस्कस है येलो कलर का, और ये भी कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और सीड से भी ग्रो हो जाता है। तो इसकी भी मैं एक कटिंग ले रही हूँ। और कनेर है, कनेर की भी कटिंग आप लेकर इस समय बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कनेर भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है और मैंने कटिंग से ऑलरेडी चार पांच प्लांट तैयार कर लिए हैं, तो मैं इसकी कटिंग नहीं ले रही हूँ। गुलाब है, गुलाब की चाहे वो देसी वैरायटी हो चाहे हाइब्रिड वैरायटी हो, कोई सी भी वैरायटी हो, आप इस समय कटिंग लगा सकते हैं। नाग चंपा की कटिंग मैं लगाऊंगी। तो देखिए मैंने कटिंग ले ली है, छोटी सी कटिंग मैंने ली है। नाग चंपा को मैं कटिंग इसलिए लगा रही हूँ फ्रेंड्स तो क्योंकि देखिए काफ़ी लंबे लंबे हो जाते हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि इस बार जो कटिंग से मैं प्लांट तैयार करूँगी उसे मैं ज़्यादा हाइट नहीं दूँगी, उसे मैं सोच रही हूँ कि ये बोनसाई टाइप का लुक दूंगी। तो देखते हैं ग्रो होने के बाद क्या करना है। तो देखिए मैंने सारे प्लांट यहाँ पर रख लिए हैं, इतने सारे कटिंग मैं लेकर आई हूँ, कुछ ड्रेसिना की भी मैं कटिंग लाई हूँ और बहुत सारे कोलियस की भी कटिंग लाई हूँ। तो चलिए बारी बारी से आपको दिखाते भी जाऊँगी कि कैसे कैसे प्लांट की और भी कटिंग मैंने ली है। बाकी तो आप लोगों ने देखा ही है, जैसे कि देखिए क्रोटोन है, यूफोरबिया मिली है, अरेलिया है। तो बस आपको फ्रेंड्स एलोवेरा जेल लेना है और एलोवेरा जेल लेकर आपको इस तरह से डिप कर देना है। क्रोटोन की आप कोई सी भी वैरायटी इस समय ले सकते हैं और कटिंग से बहुत ही आसानी से प्लांट तैयार कर सकते हैं। आपको पता ही होगा फ्रेंड्स, क्रोटोन लगभग सिक्सटी से हंड्रेड रुपीज़ के एबव ही मिलता है ये प्लांट। तो क्यों ना हम इसे घर पर ही आसानी से तैयार कर लें। और देखिए ये है ये भी कटिंग मैं लगा रही हूँ और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इसमें अजवाइन की तरह, अजवाइन प्लांट है और ये सारे कटिंग बहुत इजीली ग्रो हो जाएँगे। तो सितंबर अभी स्टार्ट हुआ है, सितंबर जाने से पहले ये सारे प्लांट की कटिंग आप जल्दी से लगा लीजिए और अपने गार्डन को आप बड़ा भी कर सकते हैं और फ्री में बहुत सारे प्लांट आप जो हैं तैयार कर सकते हैं। तो मैं काफ़ी दिनों से लगाने वाली थी सारे प्लांट की कटिंग, तो मैंने सोचा आज जन्माष्टमी है, जन्माष्टमी के अवसर पर चलिए इतने सारे प्लांट की कटिंग लगाते हैं और जब ये ग्रो हो जाएगी तो एक यादगार भी बन जाएगा कि जन्माष्टमी के दिन मैंने ये सारे प्लांट लगाए थे और मेरे इतने सारे प्लांट तैयार हो गए हैं। यह अरेलिया मुझे बहुत पसंद है और जैसा कि मैंने आप लोगों को अपडेट में दिखाया है, संडे अपडेट में, अरेलिया के लगभग मैंने छः से सात प्लांट मैंने तैयार नहीं किए हैं, मेरे बेटे ने लगाया था और वो सारे प्लांट ग्रो हो गए हैं। तो अरेलिया की बहुत अच्छी अच्छी वैरायटी बहुत सारी आती है। यदि अरेलिया का प्लांट ऐसा है जिसे आप एक बार अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो वो बहुत सालों तक आपके साथ बना रहता है। और रेनी सीजन ऐसा सीजन है फ्रेंड्स, इस समय आप परमानेंट प्लांट ज़्यादातर लगाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि परमानेंट प्लांट हमेशा साथ देते हैं, वो कोई सीजन नहीं देखते हैं। और हमें हमारा गार्डन जो है बारह महीना हरा भरा और खूबसूरत चाहिए तो परमानेंट प्लांट तो ज़रूर लगाइए, इंडोर प्लांट भी और आउटडोर भी और फ्लावरिंग प्लांट भी, जिससे कि हमारा गार्डन कभी सूना ना हो। सीजनेबल प्लांट ऐसे हो जाते हैं जो सिर्फ सीजन आने पर ही रहते हैं, ख़ास तौर पे विंटर के जो प्लांट हैं। विंटर में वैसे तो बहुत सारे प्लांट आते हैं, लेकिन जैसे ही विंटर जाता है हमारा गार्डन सूना हो जाता है। और आज मैं जो प्लांट आप लोग को बता रही हूँ, ये सारे प्लांट आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे, बारह महीना आपके साथ में रहेंगे और आपके गार्डन को बहुत खूबसूरत दिखाएंगे। देखिए अरेलिया की ये बहुत अच्छी वैरायटी है और इसकी मैंने प्रूनिंग कर दी, काफ़ी लंबा हो गया था मेरा प्लांट और इसकी मैं कटिंग लगा रही हूँ। तो अरेलिया यदि आपके गार्डन में है, सॉरी अरेलिया नहीं है, ड्रेसिना है ये। ड्रेसिना की यदि आपके गार्डन में कोई सा भी प्लांट है और वो काफ़ी लंबा हो गया है तो ड्रेसिना को आप बिल्कुल नीचे से प्रून कीजिएगा और उसकी जितनी बड़ी ब्रांच है उस ब्रांच को छोटा-छोटा कट करके आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये मैंने अपने घर पर ट्राई करके देखा है, तभी आप लोग को बता रही हूँ। और एलोवेरा डीप ज़रूर करिएगा। लंबी ब्रांच है, ऊपर की टिप तो आप लगाते ही हैं, वो तो ग्रो हो ही जाएगी, लेकिन जो उसकी नीचे की जो ब्रांच रहती है उसको अक्सर फेंकिए मत आप, अधिकतर लोग फेंक देते हैं तो मत फेंकिए उसको। जैसे डेफेनबेकिया की कटिंग लग जाती है उसी तरह ड्रेसिना की भी कटिंग लग जाती है। मैंने लगाया है, संडे अपडेट में ज़रूर आप लोग से शेयर करूँगी। तो इस तरह से बस फ्रेंड्स आपको एलोवेरा में डिप करते जाना है और इस तरह आपको एक एक कर करके सारे कटिंग लगा देने हैं। तो देखिए मैंने कितने सारे कटिंग बातों ही बातों में मैंने कितने सारे कटिंग लगा लिए हैं और कुछ विंटर के भी मैंने प्लांट लगाए हैं, जो कलरफुल पत्तियों वाला प्लांट है। और बोगनविलिया की मैं कटिंग दो लगा रही हूँ। वैसे तो मेरे गार्डन में बोगनविलिया के चार पाँच प्लांट हैं। थोड़ा सा प्रॉब्लम ज़रूर होता है कि यदि हम कटिंग लगाते हैं और ये सारे प्लांट ग्रो हो जाते हैं तो हमें पॉट की ज़रूरत पड़ती है। और मेरे गार्डन में आप लोगों ने देखा है, अधिकतर मैं प्लास्टिक का पॉट ही यूज़ करती हूँ और मेरे पास हमेशा पॉट की कमी हो ही जाती है। जब भी जाती हूँ फ्रेंड्स शॉप पे तो लगता है कि अरे इस बार तो मैंने बीस पॉट लेकर आए हैं, अब ज़रूर मेरे पॉट बचेंगे। लेकिन जैसे ही गार्डन में आती हूँ और रिपोर्टिंग का दौर शुरू करती हूँ <laughs> तो उसके बाद मेरे पास पॉट की कमी ही हो जाती है और लास्ट में मुझे नर्सरी वाले बैग में लगाना पड़ता है। तो ऐसा हम गार्डनर के साथ अक्सर हो जाता है। धीरे धीरे हम कटिंग तैयार करते हैं और हमारे पास बहुत सारे प्लांट हो जाते हैं। एक बात और कहना चाहूँगी, कल की वीडियो में भी मैंने कहा था कि इस बार फ्रेंड्स मैं कुछ और भी तैयारियाँ कर रही हूँ अपने गार्डन के लिए। वो ये है कि मैंने ज़्यादातर मिट्टी में ही अपने प्लांट लगाए हैं। तो मैं अब चाहती हूँ कि मेरे छत पे मैं जो है वज़न जो है कम करना चाह रही हूँ। उसके कार, उसके लिए मैंने सोचा है कि मैं कोकोपीट और राइस हस्क जो धान की भूसी आती है उसका इस्तेमाल ज़्यादा करूँगी और गार्डन की मिट्टी का इस्तेमाल थोड़ा कम करूँगी, क्योंकि ज़्यादातर मेरे गार्डन में गार्डन की मिट्टी मैंने ज़्यादा इस्तेमाल किया है और वज़न जो है धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। प्लांट भी आप लोगों ने देखे, मेरे पास बहुत सारे प्लांट हो गए हैं। तो कोलियस की भी देखिए बहुत प्यारे प्यारे कलर्स हैं। तो मैंने सोचा आज लगभग मैं आठ या दस कोलियस के नए नए कलर्स जो मेरे गार्डन में हैं वो मैं लगा रही हूँ। बहुत सारे प्लांट होने से फ्रेंड्स क्या हो जाता है, किसी प्लांट में मेरा ध्यान नहीं जाता और वो प्लांट सारा ख़त्म हो जाता है, पता ही नहीं चलता। इस तरह का दौर मेरे साथ वाइंडरिंग जू के साथ हुआ था। वाइंडरिंग जू का प्लांट मेरे गार्डन में लगभग ख़त्म हो गया था और मैंने ध्यान नहीं दिया था, लेकिन एक छोटी सी कटिंग अपने आप ग्रो हुई, उससे मैंने बहुत सारे प्लांट तैयार किए हैं। तो कोलियस को मैं सोच रही हूँ इस बार कितने सारे मेरे पास प्लांट हो गए हैं याद नहीं रहता, तो मैं इस बार सिंगल सिंगल गमले में लगाऊंगी ताकि मुझे कलर याद हो और जब भी मैं नर्सरी जाऊँ तो उस कलर को मैं लेकर ना आऊँ। वैसे तो याद रहता है लेकिन कभी-कभी नर्सरी जाते हैं तो भूल भी जाते हैं। तो देखिए ये सारे कलर्स आपको कैसे लगे मेरे कोलियस के ज़रूर बताइएगा। और अभी-अभी तो मैंने एक दो दिन पहले नए तीन प्लांट और ऐड किए हैं कोलियस के, जो मुझे बहुत अच्छा लगा और वो तीनों प्लांट मेरे गार्डन में नहीं है, लेकिन ये सारे मेरे गार्डन में हैं और इन्हीं से मैं कटिंग ले लेकर मदर प्लांट से कटिंग लगा रही हूँ। तो कोलियस की वैरायटी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो काफ़ी खूबसूरत अभी मौसम भी बहुत अच्छा है, प्लांट भी सुंदर हैं और ये सारे प्लांट जो है बारह महीना आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। तो ऐसे प्लांट की कटिंग अभी रेनी सीजन में ज़रूर लगाइए और अपने गार्डन को खूबसूरत और ब्यूटीफुल बनाइए। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो फिर मिलती हूँ नई वीडियो में। Bye bye.